दोस्तों, आप लोगों ने लेसो टूल की मदद से फ़ोटोशॉप में डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स को, लोगोस को और डिफरेंट किस्म की चीज़ों को सेलेक्ट करना और क्रॉप करना सीखा। दोस्तों, लेसो टूल के अंदर हमारे पास कुछ मज़ीद ऑप्शंस भी मौजूद हैं। अब हम ऐसी ही एक ऑप्शन Polygonal Lasso Tool को स्टडी करने जा रहे हैं। Polygonal Lasso Tool आम तौर पे ऐसी चीज़ों को क्रॉप या सेलेक्ट करने के लिए इस्तेमाल की जाती है जो स्ट्रेट लाइंस की सूरत में बनी हो, यानी कि लीनियर ऑब्जेक्ट्स या लीनियर शेप्स। तो चलें चलते हैं और एक्सप्लोर करते हैं फ़ोटोशॉप में Polygonal Lasso Tool. दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स चूज़ करके रखे हुए हैं। जैसा कि आपकी स्क्रीन पे इस वक्त आपके सामने एक स्क्वायर शेप है। अच्छा, मैंने अभी आप लोगों को बताया है कि जो Polygonal Lasso Tool है ये बेसिकली जो लीनियर ऑब्जेक्ट्स होती हैं, यानी कि जो स्ट्रेट लाइंस की सूरत में चीज़ें बनी हुई होती हैं, जिनकी साख्त ऐसी होती है कि वो स्ट्रेट लाइंस के अंदर उनके एजेस होते हैं, उनको सेलेक्ट या क्रॉप करने के लिए हम फ़ोटोशॉप में Polygonal Lasso Tool का इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, Polygonal Lasso Tool है कहाँ पे? बिल्कुल वहीं पे जहाँ पे लेसो टूल था। जैसा कि इलस्ट्रेटर में भी हमने देखा था और फ़ोटोशॉप में भी हमारे सामने ये चीज़ मौजूद है कि जब हम टूल बार के अंदर देखते हैं तो कुछ टूल्स ऐसे हैं जिनके ऊपर यहाँ पे बॉटम पे एक आइकॉन बना हुआ होता है। जैसे ही उन टूल्स को हम क्लिक करते हैं और होल्ड करते हैं तो उनमें मज़ीद ऑप्शंस निकल आती हैं। जैसे कि लेसो टूल के बिल्कुल नीचे हमारे पास अल्फ़ाबेट एल की शॉर्ट की के साथ ही मौजूद है यहाँ पे Polygonal Lasso Tool. अच्छा जी, इसको मैंने यहाँ से सिलेक्ट किया। अब ये देखें Polygonal Lasso Tool काम कैसे करता है। Polygonal Lasso Tool की मदद से किसी भी चीज़ को सिलेक्ट करने के लिए आप करेंगे क्या, आप सबसे पहले एक सिंगल क्लिक करेंगे। सिंगल क्लिक करने के बाद जैसे ही आप आगे की तरफ कहीं पे भी मूव करेंगे किसी भी डायरेक्शन में, तो ये आप देख रहे हैं कि एक लीनियर लाइन आपके साथ साथ मूव कर रही है, आपके माउस के साथ साथ, ये जान नहीं छोड़ा आपके साथ। इसका मतलब ये है कि ये सिर्फ लाइन की सूरत में ही आपको सिलेक्शन देने वाला है। तो ये देखें, हम यहाँ से जाके दोबारा एक और क्लिक करते हैं। जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो ये एक जो हमारी लाइन है ये बन जाती है। बाद में ये जो हमारा लीनियर पैटर्न हम ड्रॉ कर रहे हैं ये सिलेक्शन की सूरत में तब्दील हो जाएगा। अच्छा, इसके अंदर आप अगर शिफ्ट के बगैर सिलेक्शन लेना चाहें तो वो भी आप ले सकते हैं। जैसे कि ये मैंने क्लिक किया, ये क्लिक किया, ये क्लिक किया। या अगर आप सिलेक्शन की सूरत, सिलेक्शन जो है वो।
शिफ्ट के साथ अगर आप लें तो फिर आप देखें कि शिफ्ट होल्ड करने के साथ आपकी जो सिलेक्शन है बिल्कुल स्ट्रेट आएगी 90 या 180 डिग्री के एंगल के ऊपर, जैसे कि ये इस वक्त मेरे पास आ रही है। दोस्तों ये हम क्लिक करते जाएंगे और अगर आपको लगे कि आपको अपनी सिलेक्शन को कहीं पे चेंज करना है तो आप डिलीट का बटन प्रेस करें। जैसे ही आप डिलीट का बटन प्रेस करेंगे तो वो जो एंकर आपने लिया होगा वो आपके पास वहाँ से डिलीट हो जाएगा और आप उसको दोबारा से सिलेक्शन में कन्वर्ट कर सकेंगे। तो ये देखें, ये इस वक्त मैंने एक स्क्वायर फॉर्म के अंदर Polygonal Lasso Tool की मदद से एक सिलेक्शन ली है और इसके बाद अब मैं ये स्क्वायर को किसी भी सूरत में किसी भी जगह पे लेके जा सकता हूँ, मूव कर सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ और इसकी सिलेक्शन को इन्वर्स भी कर सकता हूँ कंट्रोल शिफ्ट आई के साथ। एनीवे जी, अब मैं कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ यानी कि डी सेलेक्ट, और उसके बाद मैं अब आपको समझाने के लिए एक और मज़े की चीज़ जो है उसको सेलेक्ट करने लगा हूँ। ये जी आपके सामने मौजूद है स्टार। अब हम क्या करते हैं कि इसको थोड़ा सा जूम करते हैं, Polygonal Lasso Tool जो है इसको हम सेलेक्ट करते हैं और इसकी मदद से हम ये जो स्टार है इसको क्रॉप करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं कि ये जो स्टार हमारे पास बना हुआ है ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइंस की सूरत में बना हुआ है। इसी वजह से मैंने इसको सिलेक्ट करने के लिए जो इंतखाब किया है वो किया है जी फ़ोटोशॉप में Polygonal Lasso Tool का, क्योंकि Polygonal Lasso Tool की मदद से ऐसी स्ट्रेट और लीनियर शेप्स जो हैं वो बहुत ही आसानी के साथ सेलेक्ट की जा सकती हैं और क्रॉप की जा सकती हैं। तो ये देखें, मैं उसकी जो लाइंस हैं उनको मैं बिल्कुल स्ट्रिक्टली फॉलो कर रहा हूँ ताकि मेरी जो सिलेक्शन है वो बिल्कुल स्ट्रेट आए। और यहाँ पे अगर आपको कहीं पे भी लगे कि आपको सिलेक्शन दोबारा लेनी है तो आपको मैं बता चुका हूँ, आप डिलीट का बटन प्रेस करेंगे। ये स्टार्टिंग पॉइंट जो हमारा सिलेक्शन का था उस पर हम जाके जैसे ही वापस उसके साथ इसको हम अटैच करेंगे तो हमारी जो सिलेक्शन है ये देखें आ जाएगी। अब ये हमने जो स्टार था इसको हमने सेलेक्ट कर लिया है और इसको अब हम क्रॉप भी कर सकते हैं, इसकी सिलेक्शन को इन्वर्स भी कर सकते हैं और इसको इवन डिलीट भी कर सकते हैं, जैसा कि ये आपके सामने इस वक्त मौजूद है। अच्छा जी, चलें एक और आखिरी चीज़ आपको जो है वो मैं सिलेक्ट और क्रॉप करके दिखाता हूँ Polygonal Lasso Tool की मदद से। ये देखें, ये एक रूलर मेरे सामने इस वक्त मौजूद है। हम क्या करेंगे कि हम इसको थोड़ा सा जूम करते हैं ताकि हम ज़रा अच्छी सिलेक्शन ले सकें और Polygonal Lasso Tool की मदद से इसको हम, और ये देखें कि हमने बड़े ही आसानी के साथ सिलेक्शन लेनी शुरू कर दी है। अब हम ये जो स्ट्रेट लाइंस हैं इनके साथ साथ मूव करते जाएंगे और आप देखेंगे कि एट द एंड बड़ी ही आसानी के साथ ये जो हमारा रूलर है ये सेलेक्ट हो चुका होगा।
अगर आपको कहीं पे भी गलत की पॉइंट मिल जाए तो आप उसको बड़े आराम से डिलीट कर सकते हैं और इसको आप यहाँ पे आके थोड़ा सा ये यहाँ पे ट्रिकी हो जाता है कि जब आपने इसको अटैच करना होता है अपनी सिलेक्शन को, बिल्कुल स्टार्टिंग पॉइंट को और एंडिंग पॉइंट को, तो यहाँ पे आके थोड़ा सा आपको गड़बड़ हो सकती है, लेकिन इसमें आपने बिल्कुल भी घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना। आपने कोशिश करनी है हत्तुल इम्कान कि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा क्लोजली इसको ये देखें लेके जा सकें, आप अपनी एंकर पॉइंट्स को आप उतना क्लोजली आप अटैच करने की कोशिश करें। तो इसलिए इसका आसान हल ये भी है कि आप जितना ज़्यादा जूम करके ये काम करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट को मीट करना आसान रहेगा और आप सिलेक्शन जो है वो बहुत आसानी के साथ ले सकेंगे। अब ये देखें हमारे पास इस रूलर की सिलेक्शन आ गई है, हम इसको बड़े आराम से मूव कर सकते हैं, इसको हम डिलीट कर सकते हैं, हम इसके साथ जो कोई भी काम करना चाहें वो बड़े आराम से हम कर सकते हैं। तो ये आप लोगों ने देखा कि हमने लेसो टूल की मदद से स्ट्रेट ऑब्जेक्ट्स को कितने आराम से हमने सिलेक्ट कर लिया। दोस्तों आप लोगों ने इस लेसन के अंदर लर्न किया कि कितनी आसानी के साथ हम फ़ोटोशॉप में Polygonal Lasso Tool का इस्तेमाल करते हुए डिफरेंट लीनियर ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट कर सकते हैं और क्रॉप कर सकते हैं। आने वाले लेसन्स में हम फ़ोटोशॉप के अंदर मौजूद सिलेक्शन और क्रॉपिंग के लिए कुछ मज़ीद ऑप्शंस को और टूल्स को स्टडी करेंगे।